मस्जिदें पूरी बंद है, gurudwara बंद है, मंदिर बंद है, गिरजाघर बंद है। देखिए, ये आफत जो है ना कोरोना की, ये कोरोना की आफत ऊपर की आसमानी आफत है। पूरी दुनिया परेशान है इससे। जिसने दुनिया बनाई, जो दुनिया का मालिक है, चाहे उसे आप अल्लाह कह लें, चाहे भगवान कह लें, चाहे गॉड कह लें, कम से कम मंदिरों को, मस्जिदों को, उसी तरह जिस तरह से आपने रेस्टोरेंट को, बहुत सारी चीज़ों को 50% ऑक्यूपेंसी पे आपने अलाउ किया हुआ है, बसों को, ट्रेनों को अलाउ किया हुआ है, उसी तरह से मेरी ये मांग है सरकार से कि आप उसी, उसी तरीके पे पूरा कोविड का जो भी Precautions है उस पे अमल करते हुए आपको तुरंत मस्जिदें, मंदिरें या जो पूजा स्थान है उस पे शुरू करना चाहिए, ताकि वो लोग जाएं मंदिरों मस्जिदों में जाकर पूजा करें, भगवान के सामने, अल्लाह के सामने दुआ करें, क्योंकि जब दुआ निकलती है दिल से तो बहुत बड़ी बड़ी मुसीबत टल जाती है। और एक आपने ज़रिया दुआ का जो है वो इकट्ठा होकर के मांगने का वो बंद हो गया है। मैं मस्जिदों को, मंदिरों को, गिरजाघर को, गुरुद्वारों को सरकार की Precautions के साथ खोलने के लिए सरकार से मैं मांग करता हूं। एक तरफ बकरीद आ रही है, बकरीद कोई तमाशा नहीं है। अगर हम सचमुच रिलीजियस हैं, मजहबी हैं, जो ज़रूरी है होना सच्चा धार्मिक किसी मजहब का भी, तो हमें अगर ईश्वर ने इतनी ताकत दिया है कि हम इज्जत से खा पी सकते हैं, हमारे पास इतनी धन दौलत है, तो हमें फ़र्ज़ है, फ़र्ज़ मतलब ज़रूरी है, उसे टाल नहीं सकते कुर्बानी करना। वो कुर्बानी Precautions के साथ, हम नहीं कहते हैं कि हम भी माननीय मोदी जी की तरह से बगैर, अ, मास्क पहने हुए लाखों के भीड़ में जाकर के चिल्लाएंगे और वोट मांगेंगे। हम होम मिनिस्टर की तरह से सैकड़ों बड़े-बड़े लीडरों की तरह से जाकर के इस देश में कोरोना बढ़ाएंगे नहीं। हम Maharashtra के रहने वाले लोग कानून का पूरा पालन करते हुए, प्रिकॉशन पूरा करते हुए अपने लिए अपने मुख्यमंत्री जी से कहते हैं कि आप एक मीटिंग बुलाकर ये तय कीजिए फौरन कि किस तरह से कुर्बानी हो। कहते हैं ना, सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे, हमारी कुर्बानी भी हो जाए। और ये कुर्बानी हमारा तो एक तरफ से कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन याद रखिए ये बकरे भैंसें पालने वाले सब किसान होते हैं, और किसान आज देश में, Maharashtra ही नहीं, देश में किसान आज बहुत ही तकलीफ में है। आज 7-8 महीनों से किसान बैठा हुआ है सरकार की नीतियों के खिलाफ। 400-500 किसान शहीद हो गए, सात महीने। Maharashtra में कितने रोज किसान आत्महत्या कर रहे हैं और किसान ही बकरे पाल रहा है, किसान ही जानवर पाल रहा है, वही किसान लाकर बेचना चाहता है। उसे उम्मीद थी कि मेरा बकरीद में बकरा बिकेगा। वो उन बकरों को मेवा खिला रहा था, उनको कारपेट पे बिठा रहा था, उनको बड़े हार पहना रहा था, उनको रोज साबुन से धुलकर उस पर सेंट लगा रहा था, उसकी सींगों को चमका रहा था कि मैं मुंबई में जाऊंगा, मुंबई के व्यापारी मेरे बकरे को खरीदेंगे तो मेरी जवान बेटी की शादी हो जाएगी। मेरा बूढ़ा बाप इलाज के लिए तड़प रहा है, मैं उसका इलाज करवा दूंगा। मेरा बेटा फीस के लिए दर दर भटक रहा है, मैं उस पैसे से उसको फीस दे दूंगा। मुख्यमंत्री जी, उसकी उम्मीदों पर पानी मत फिराइए। तय कीजिए, जिस तरह से सारी चीजें हो रही हैं उस तरह से बकरीद के बक में कुर्बानी का भी आप जल्द से जल्द कहीं ना कहीं इसके लिए आप जो है ना उनके लिए दरवाजे खोलिए, क्योंकि अब दिन बहुत कम बचा हुआ है, बहुत कम दिन बचा हुआ है। जल्दी इसका फैसला कीजिए, मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूं।